दोस्तों, बिहार शिक्षक भर्ती से रिलेटेड जो है एक बहुत बड़ा न्यूज़ जो है निकल के सामने आ रहा है। आपको मालूम है कि जो प्राइमरी लेवल का रिजल्ट है वो जो है जारी कर दिया गया है और वो सभी सब्जेक्ट का, मतलब जनरल का, उर्दू का, बंगला का, सभी का रिजल्ट जो है अब जारी हो गया है। लेकिन जो जनरल का काउंसलिंग का डेट है वो भी अब रिवाइज करके आ गया है। पहले बोला जा रहा था कि आपका जो काउंसलिंग होगा वो तेईस और चौबीस तारीख को होगा, लेकिन अब ये डेट जो है वो चेंज हो गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं एक लेटर जो है वो आई बिहार शिक्षक शिक्षा विभाग के द्वारा जारी किया गया ये प्रेस विज्ञप्ति। इसमें बोला ये जा रहा है कि बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा जो आपका एग्जाम लिया गया था बिहार शिक्षक भर्ती से रिलेटेड, तो उसके जो सफल अभ्यर्थी हैं उनकी काउंसलिंग की जो तिथि है वो उन्हें संबंधित जिला में बीस दस दो हज़ार तेईस से, मतलब ये आपका लेटर उन्नीस दस को जारी हुआ है और आपको अगले ही सुबह बीस तारीख से जो है साढ़े नौ बजे बोला जा रहा है कि आपको वहाँ पे उपस्थित होना है। और ये भी बोला गया है कि ये कई चरणों में होगा, मतलब एक चरण में नहीं हो रहा है, ये कई चरणों में होगा और उसमें जो है रोल नंबर के अकॉर्डिंग आपको वहाँ पे काउंसलिंग होगा। तो यहाँ पे हम लोग इस वीडियो में सारी चीज़ों को जानेंगे कि आपका काउंसलिंग जो है वो कब होने वाला है प्राइमरी का और कहाँ पे होगा, साथ ही आपको कौन से डॉक्यूमेंट जो है वो लेके जाने हैं। और दूसरी बात, अगर अभी जैसे कि आज उसने नोटिफिकेशन मांगा दिया है और कल से उसने जो है बोला है आप आके आप काउंसलिंग करवाइए, तो जो लोग नहीं आ पाएंगे टाइम पे उनका क्या होगा? तो उनको सबसे पहले तो ये कि आप आश्वस्त हो जाइए कि आपको ऐसा नहीं है कि अगर आप टाइम पे नहीं पहुंच पाए तो आपको जो है निकाल दिया जाएगा। उन आपके लिए जो है अलग से एक डेट रखा जाएगा और जो भी अभ्यर्थी छूट जाएंगे उन्हें जो है अलग से काउंसलिंग करवाया जाएगा। तो जो भी अभी अभ्यर्थी अगर दूर में है अपने डिस्ट्रिक्ट से, तो उन्हें जो है वो चिंता की करने की कोई बात नहीं है। आपका काउंसलिंग हर हाल में होगा, आपका सिलेक्शन हर हाल में होगा, इसलिए पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अब एक एक करके हम लोग चीज़ों को देख लेते हैं कि आखिर ये मामला है क्या, इतना जल्दी आखिर ये क्यों लिया जा रहा है। पहले तो हम लोग जो आज का नोटिफिकेशन है वो देख लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे बोला जा रहा है ये आपका बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा जारी किया गया कि जो प्राइमरी के सफल अभ्यर्थी के काउंसलिंग है उसके रिगार्डिंग ये आपका सूचना है। लेकिन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको ये क्लियर नहीं किया गया है कि ये किस के रिगार्डिंग बोला जा रहा है, मतलब कि आपका जनरल के रिगार्डिंग बोला जा रहा है या फिर उर्दू के रिगार्डिंग बोला जा रहा है या फिर बंगला के रिगार्डिंग, लेकिन वो भी आपको इसी में क्लियर हो जाएगा। ठीक है, इसी जो ये आपका नोटिफिकेशन निकला है इसी में आपका क्लियर हो जाएगा। बोला ये जा रहा है कि बीस दस दो हज़ार तेईस को जो है काउंसलिंग के लिए आने वाले विद्यालय अध्यापक क्लास वन टू फाइव के सफल अभ्यर्थी bpsc की मेधा सूची के पृष्ठ एक से सत्रह पर अंकित अभ्यर्थी आएंगे। फिर 21 तारीख को जो है पेज नंबर 18 से लेकर 34 तक, 22 अक्टूबर को जो है आपका 35 से लेकर इक्यावन तक और 23 अक्टूबर को जो है पेज नंबर 52 से 68 और 24 अक्टूबर को जो है पेज नंबर 69 से 85 के अभ्यर्थी आएंगे और 25 अक्टूबर को जो है पेज नंबर 86 से 102 नंबर के जो रोल नंबर अंकित है वो सारे अभ्यर्थी आएंगे। तो अब आपको आपको जो है ये चीज़ क्लियर हो जाएगा कि ये जो आपका नोटिफिकेशन निकाला गया है वो आपका जनरल सब्जेक्ट के लिए निकाला गया है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो आपका जो रिजल्ट जारी किया गया था तो इसमें जो आपका जनरल कैटेगरी का जारी किया गया है रिजल्ट, इसमें जो आपका टोटल पेज की संख्या है वो आपका पेज नंबर 102 तक है, ठीक है, पेज नंबर 102 तक है। अब यहाँ पे हम लोग जो है अगर स्क्रॉल करें तो ये आपका पेज एक से लेके पेज पेज एक में आपका कहाँ से शुरू हो रहा है, तो ये आपका अनरिजर्व कैटेगरी से शुरू हो रहा है, ठीक है। और हम लोग अगर पेज नंबर सत्रह तक चलते हैं तो वहाँ पे हम लोग देखेंगे कि वहाँ तक के जो अभ्यर्थी है उन्हें जो है उन्हें बुलाया गया, अर्थात पेज नंबर सत्रह तक जिनका भी रोल नंबर मेंशन है, आप देख सकते हो ये आपका पेज नंबर सत्रह है, ठीक है। तो पेज नंबर सत्रह में जो है मतलब सत्रह तक जो भी अभ्यर्थी हैं पेज नंबर एक से लेके पेज नंबर सत्रह तक उन सारे अभ्यर्थी को जो है यहाँ पे आप जो है उपस्थित होना है बीस तारीख को, ठीक है। बीस तारीख को आपका जो है इन रोल नंबर को पेज नंबर एक से लेके पेज नंबर सत्रह तक जो भी है उन्हें बीस अक्टूबर को उपस्थित होना है काउंसलिंग के लिए। लेकिन फिर मैं बोल रहा हूँ कि जो लोग नहीं उपस्थित हो पाएंगे उन्हें टेंशन नहीं लेना है, उनके लिए अलग से डेट रखा जाएगा। और वो भी मैं अपने मन से नहीं बोल रहा हूँ, वो उसके रिगार्डिंग भी जो है आपको एक नोटिफिकेशन दिखाऊंगा कि वहाँ पे ये चीज़ें बोली गई है, ठीक है। उसी तरीके से जो है आपका आगे पेज नंबर 18 से लेके जो है आगे जो दिया हुआ है सूचना उसके अकॉर्डिंग आपका होगा। तो ये कब होगा, ये आपका 21 अक्टूबर को होगा, ठीक है। इसी तरीके से आप अगर आगे बढ़ोगे तो आपका जो है सारा जिस तरीके से schedule किया गया है उस तरीके से आपका जो है वो काउंसलिंग किया जाएगा। जैसे 21 अक्टूबर को पेज नंबर 18 से 34, तो ये आपका जो है एक न्यूज़ है जिसमें कि नोटिफिकेशन है जिसमें बोला गया कि आपका काउंसलिंग इस तारीख को होगा। अगर आप इसके पहले का एक नोटिफिकेशन देखो तो ये भी जो है आपका जो बिहार सरकार के शिक्षा विभाग है उनके द्वारा ये आपका जारी किया गया है। और इसमें ये जो पहले डेट था वो डेट जो है अगर आप देखोगे ये भी आपको यहाँ पे क्लियर लिख रहा है कि पूर्वाह्न साढ़े नौ बजे आपको उपस्थित होना है और कहाँ होना है तो अपने ये जो एक अनुलग्नक दिया हुआ है वहाँ पे दिया हुआ है कि किस ज़िले में कहाँ पे आपको उपस्थित होना है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको जो है उपस्थित होना है। ये आपका पहले का schedule था, ठीक है, ये पहले का schedule था। और पहले के schedule के अकॉर्डिंग जो है अगर आप देखोगे तो पहले के schedule में बोला गया था कि प्राइमरी का जो होगा वो आपका 22 तारीख से शुरू हो जाएगा, ठीक है। पहले था कि 22 तारीख से आपका प्राइमरी का काउंसलिंग शुरू होगा।
लेकिन अब फिर बाईस, तेईस, चौबीस इस तरीके से चलेगा। लेकिन अब इसी में चेंजेज आया है। अब आपका क्या है कि बीस तारीख से ही शुरू हो रहा है और ये आपका पच्चीस तक चलेगा और इसमें जो है जो छूट जाएंगे उनका फिर अलग से कराया जाएगा। और वो बातें कहाँ पे लिखी गई है, तो जब आप पहले वाला देखोगे नोटिफिकेशन तो उसमें भी इस तरीके का था कि जो आपका उर्दू का ही आपका बाईस तारीख को हो रहा था, उर्दू और बांग्ला का। फिर जो है तेईस तारीख को क्या था कि सामान्य अभ्यर्थी जो है वन टू फाइव के उनका हो रहा था और बचे हुए प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक अर्थात क्लास नाइन ट्वेल्व के जो बचे हुए हैं उनका भी यहाँ पे काउंसलिंग करवाया जा रहा था। उसी तरीके से अगर आप चौबीस तारीख को देखोगे तो चौबीस तारीख को बोला जा रहा है कि जो भी बच्चे हैं, चाहे वो प्राइमरी के हो, सेकेंडरी को या फिर हायर सेकेंडरी को, उन सभी अभ्यर्थी का, बचे हुए अभ्यर्थी का जो यहाँ पे काउंसलिंग हो रहा है। तो इस तरीके से जो भी अभ्यर्थी अभी जो नया नोटिफिकेशन आया है उसमें है बीस से पच्चीस तारीख तक आपको जो है काउंसलिंग करवाना है। तो इसके अलावा भी अगर कोई अभ्यर्थी बच जाते हैं तो उनका भी काउंसलिंग जो है वो अलग से डेट निकाल के आपका करवा दिया जाएगा। इसलिए आपको उस के रिगार्डिंग आपको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है, पैनिक बिल्कुल नहीं होना है। अब बातें आ जाती है कि हमें वो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट है जो कि लेके जाना होगा, तो उसका भी आयोग के द्वारा जो है ये सारी चीज़ें बता दी गई है कि कौन-कौन सा आप डॉक्यूमेंट लेके जाओगे। पहले तो बोला जा रहा है कि बिहार लोक सेवा आयोग की जो आपका एग्ज़ाम हुआ था तो एग्ज़ाम का जो है आपका एडमिट कार्ड है वो आपको लेके जाना है। और अगर मूल प्रवेश प्रमाण पत्र यहाँ पे बोल रहा है कि मूल प्रवेश पत्र जो है वो लेके जाना है और उसका जो है आपको एक फोटोकॉपी भी लेके जाना है जो कि स्व भी प्रमाणित होना चाहिए। तो पहला डॉक्यूमेंट तो आपका ये हो गया। दूसरा कि आपका जो आधार प्रमाण पत्र है वो आप लेके जाइए और उसका सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी लेके जाइए। थर्ड क्या है कि जो भी आपने शैक्षणिक प्रमाण पत्र दिए हैं वो आपको जो है bpsc के साइट से आपको अपना यूजर आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करके जो है वो आपको डाउनलोड कर लेना है, जिसमें वाटर मार्क होना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ें आप गौर करना, आपका वही सर्टिफिकेट मान्य होगा जिसमें कि वाटर मार्क और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मेंशन है, वही चीज़ें जो है आपका जब ये काउंसलिंग होगा तो आपका मान्य होगा। तो आप उन चीज़ों को जो है आप डाउनलोड कर लो, जो भी चीज़ें आपने अपलोड की होगी, चाहे वो आपका शैक्षणिक प्रमाण पत्र हो या फिर C TET, B TET, S TET, जो भी आपका जो है प्रमाण पत्र हो, आप वो जो है bpsc के साइट से डाउनलोड कर लीजिए और उसे डाउनलोड करके उसका एक कॉपी जो है सेल्फ अटेस्टेड करके जो है स्वअभिप्रमाणित करके आप लेके जाइए। इसके अलावा बोला जा रहा है कि तीन फोटो कॉपी जो है आपको लेके जाना है, फोटोग्राफ आपको लेके जाना है। वो कौन सा फोटो होगा, तो आपने एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के टाइम में जो है आपने एक फ़ोटो अपलोड किया होगा, तो वो फ़ोटो जो है आपको लेके जाना है। और कितना फ़ोटो लेके जाना है, तो तीन फ़ोटो आपको यहाँ पे लेके जाना है।
इसके अलावा फिर आपका जो आरक्षण का मूल प्रमाण पत्र है वो आप लेके जाइए। सिंपल कहने का मतलब ये है कि आपने जो भी अभी तक bpsc के साइट पे अपलोड किया है आप उन सभी को डाउनलोड कर लीजिए और उन सभी का जो है फ़ोटोकॉपी करवा के एक एक कॉपी जो है आप अटैच करके ले के आप अपने साथ जाइएगा, ठीक है। ये चीज़ें यहाँ पे बोली गई है। फिर आगे बोला जा रहा है कि अभ्यर्थी को जो है अपना आधार से लिंक्ड मोबाइल नंबर भी अपने साथ लेके आना है, तो ये चीज़ें भी आप ध्यान रखिएगा। आपका जो मोबाइल नंबर लिंक्ड है वो आपको लेके आना है, जो आपका आधार से लिंक है ये भी ध्यान रखिएगा। जो आधार से लिंक्ड मोबाइल नंबर है वो आप कोशिश कीजिएगा कि लेके आएँ। फिर आगे अगर आप देखोगे तो फिर ये जो इन्फॉर्मेशन है वो जिला शिक्षा पदाधिकारी के लिए उन्हें बोला गया कि आप जो है प्रॉपर उस स्थल को जो है मतलब एक स्पेशल स्थल रखिएगा, वहाँ पे सारी जो सिस्टम है उन सभी को आप रखिएगा ताकि जो है जो यूज अभ्यर्थी हैं उनका स्कैनर हो, प्रिंट जो है बायोमेट्रिक, ये सारी चीज़ें जो है उन्हें सुविधा मुहैया कराया जा सके। फिर आगे अगर आप देखोगे तो आगे बताया हुआ है कि आपका जो है किस जिला वार यहाँ पे बताया हुआ है कि किस ज़िले में जो है काउंसलिंग स्थल कहाँ पे बनाया गया। जैसे अगर पटना की बात करोगे तो पटना में जो है आपका गर्दनी बाग में बनाया गया है और सभी सब्जेक्ट का बनाया गया। नालंदा में आपका डीआरसीसी में बनाया गया, भोजपुर में डीआरसीसी लगभग में आपका डीआरसीसी में ही है और कुछ में जो अलग है, जैसे औरंगाबाद में अनुग्रह मध्य विद्यालय औरंगाबाद में है। तो आप एक बार इस लिस्ट को देख लीजिएगा, आपको ये सारा पीडीएफ जो है वो हमारे टेलीग्राम चैनल Study Shelter में मिल जाएगा। आप वहाँ से जो है आप इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं, ठीक है। या यहाँ पे भी आप स्क्रॉल कर रहे हैं, आप एक बार जो है अपने ज़िला को देख सकते हैं कि आपका कहाँ पे जो है काउंसलिंग होने वाला है, ठीक है। तो सारे अड़तीस जिला का दे दिया गया, सिर्फ एक ऐसा है अररिया जहाँ पे दो आपका सेंटर बनाया गया है, ठीक है। अररिया में अगर आप देखोगे तो अररिया जिला में एक आपका डीआरसीसी जो है अररिया कैंपस वहाँ पे बनाया गया है और दूसरा जो है अररिया में ही आपका उच्च विद्यालय अररिया चांदनी चौक यहाँ पे बनाया गया। तो यहाँ पे अलग-अलग सब्जेक्ट को बांट दिया गया है, ठीक। तो आप उसके अकॉर्डिंग जो है देख सकते हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जो डीआरसीसी वाला है सिर्फ यहाँ पे वन टू फाइव जनरल का हो रहा है और यहाँ पे उर्दू और बांग्ला का नहीं हो रहा है अररिया वाले में। बाकी का सही है, बस एक ही जगह पे हर एक ज़िले का हो रहा है। तो आप अपने ज़िला को जो है यहाँ पे देख सकते हो कि आपका जो है कहाँ पे जो है काउंसलिंग होने वाला है, ठीक है। ये चीज़ें जो है आपका क्लियर यहाँ पे हो जाएगा। अब एक चीज़ और आपको बता दें कि जब आपका काउंसलिंग हो जाएगा तो काउंसलिंग के बाद जो है आपको एक लेटर दिया जाएगा जिसमें जो जिसमें जो है आपको एक तरीके से प्रोविजनल जो है ये आपका दिया जा रहा है, प्रोविजनल ज्वाइनिंग लेटर जो है अपॉइंटमेंट लेटर आपका दिया जा रहा है। आप देख सकते हो ये उसका जो है फॉर्मेट है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है आपका काउंसलिंग कम ओरिएंटेशन, ठीक है। ये फिर यहाँ पे लेटर नंबर हो जाएगा, दिनांक हो जाएगा, प्रेषित करता जो है यहाँ पे सारा कुछ है कि आप कौन से टीचर बन रहे हैं वो मेंशन होगा। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है कि इस पत्र को आप अपॉइंटमेंट लेटर नहीं समझा जाए, बल्कि नियुक्ति पत्र विभाग द्वारा आपके प्रमाण पत्रों और अन्य प्रक्रियाओं को पालन करने के बाद बाद में निर्गत किया जाएगा। ये चीज़ें यहाँ पे दी गई है। फिर आगे बोला जा रहा है कि काउंसलिंग के बाद आपको जो है ओरिएंटेशन एवं एक्सपोजर हेतु विभागीय संस्था द्वारा जो है सम, किसी विद्यालय से संबंध टैग किया जाएगा और जिससे उक्त विद्यालय में अध्यापन संबंधी एक्सपोजर प्राप्त कर सकेंगे। मतलब एक बोला जा रहा है कि ओरिएंटेशन प्रोग्राम भी चलाया जा रहा है जाएगा जहाँ की आपको थोड़ा सा ट्रेनिंग वगैरह दिया जाएगा। फिर आगे है ओरिएंटेशन के बाद आपको जो है प्रोविजनल अपॉइंटमेंट लेटर निर्गत किया जाएगा। उसके बाद है कि आपको अस्थायी नियुक्ति संबंधित जो अपॉइंटमेंट लेटर है आपके सभी प्रमाण पत्रों की जांच के बाद निर्गत किया जाएगा। और ऐसा बोला जा रहा है कि ये आपका जो है दो नवंबर को जो है ये आपको मिल जाएगा, ठीक है। जो फाइनल आपका है वो आपको मिल जाएगा अपॉइंटमेंट लेटर। इसके बाद फिर यहाँ पे एक लाइन ये लिखा गया है कि यह स्पष्ट किया जा रहा है कि यह पत्र आपके द्वारा bpsc के समक्ष जो स्वघोषणा किया था आपने उसके आधार पर यह निर्गत किया गया है। मतलब आपने जो भी अभी तक डॉक्यूमेंट वगैरह दिया है वो सारे के आधार पे होगा। फिर यहाँ पे जो डीईओ हैं उनका सिग्नेचर होगा। फिर एक घोषणा पत्र है, घोषणा पत्र में सिंपल यही बोला जा रहा है कि आपने अभी तक जो भी इन्फॉर्मेशन दिया है वो सही है, अगर कुछ गलत पाया जाता है तो आपका जो है ये जो नियुक्ति है वो रद्द किया जाएगा। फिर अंत में आपका सिग्नेचर रहेगा और फिर ये जो है आपको दे दिया जाएगा एक तरीके का प्रोविजनल के रूप में, ठीक है। प्रोविजनल जो है ज्वाइनिंग लेटर के रूप में आपको ये प्राप्त होगा। तो ये सारा जो मतलब आयोग के द्वारा शिक्षा विभाग जो है उसके द्वारा तैयारी की गई है। बस दिक्कत ये है कि ये लोग जो है थोड़ा लेट जो है ये लोग डेट चेंज कर रहे हैं और अचानक से और अचानक से जो है विद्यार्थियों को बता दे रहे हैं। थोड़ा सा जो है इन्हें संयम रखते हुए जो है विद्यार्थियों को भी टाइम देना चाहिए ताकि वो अपना जो है सही जो अलग अलग जगह है वहाँ से वो वापस आके अपन जो है जो काउंसलिंग हो रहा है उसमें आराम से शामिल हो, कोई पैनिक ना हो। फिर भी जो है आप निश्चिंत होकर आइएगा, आपका जब ये काउंसलिंग है ये आराम से ही होगा और अगर आपका छूट भी जाता है तो आपको जो है बाद में शामिल किया जाएगा। तो आपको पैनिक बिल्कुल नहीं होना है और कोई भी जो फेक न्यूज़ है उसके ऊपर बिलीव नहीं करना है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही है और आप बाकी का अपडेट भी जो है रेगुलर देते रहेंगे। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और साथ ही जो है टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर ले, वहाँ पे भी आपको रेगुलर अपडेट दिया जाएगा। Thank you.